कुरोना से दंदा नहीं रनना है पक्सतान जिन्दाबाद कुरोना से दंदा नहीं दंदा है पकिस्तान जिन्दाबाद मास पैंकर बाई जाना है जटो को दोटाने पर पर देना है जिसलेंगे दोस्तों कैसे हैं सब उन्हीत करता हूं सब ख्यार ख्यार रिस होंगे दोस्तों आज की वीडियो में आपको जो ये नॉटिकेशन्स आतेiron हमें गूगल की तरफ से कि मैं आफन से न्यूजद कि कि निते हैं चुटकारा पाने कमें आपको तुरीका बताओंगा का भी दोस्तों मुझे कमैं सवाल किया कि मैं पहले दो तीन वीडियो जिसी टॉपिक पर बना चुका हूं मैं तो उसी वीडियो पर उन्हों मुझे सवाल पुछा मेरे सब्सक्राइबर्स ने और मेरे जो व्यूवर्स हैं उन्हों मुझे कमेंट किया कि हमारे पास यह नोटिफिकेशन आते हैं बार बार आते हैं अगर हम ब्राउजिंग करें या ना करें ठीक है एक powers tabi कि टरफ से नोटिफिकेशन हमारे पास आता इह जब हम शैटल नीचे करते हैं ठीक तो वहां पर हमारे पास नोटिफिकेश है यह भी कुछ इस तरह से मारे पास नोटिफिकेशन आना शुरू हो गया ह में तो आप को मैं इस वीडियो में इसी का हल बताऊंगा कि कैसे हम इससे जान चुड़ा सकते हैं कैसे चुटकारा पा सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप से मेरी च्छोटी सी रिक्वेस्ट आगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले अकान पर भी क्लिक कर लें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों मैं आभी यहां पर बात कर हुँ यहां पर क्रॉम की ठीक है क्यूंके जादतर तर लोग वो ख्रूम यूश करते हैं ठीक है अगर हम इसकी जगह dark या कोई और बरााउजर यूज करें जिस में पावर recom defence होते हैं Airblokker है लेकिन पुराने में एड ब्लॉकर नहीं है ठीक है ये कुछ बातें हो गई अब मैं लेकर चलता हूँ आपको अपने मुबाइल स्क्रीन पर और आपको वहां पर करके बताता हूँ कि कैसे हम इस मैं इसे नाटिफ但是 से जानट छुडवा सकते हैं तो दोस्तो हैं तो दोस्तों यहांपर आपने दो काम करनें हैं यहांपर जिसंस ब्राउजर से आपको बार बार नाटिफ़ेकेशन आ रहे हैं आप उस ब्रॉजर एप इन्फो भो में जाए यानि कि सैटिंग में जाके आब्रीकेशन मैनेजर में जो एप इन्फो होते है आप आप वहाँ पर आपने एक llos step करनें आपते तो मैं सबसे पहले setting में जाता हूं अपने मुबाई्ल की setting में जाने के बाद general में जाता हूँ तो basically आपने वो option ढूड़ना है जिसमें हम कोई भी एप को uninstall करते हैं ठीक है अब काफी इसमें नाम change हो सकते हैं मेरे जो Samsung का मुबाइल है उसमें application manager के नाम से है हो सकता है different different companies के अलादा अलादा नाम नामों से ये option आपको मिले जैसे के application के नाम से मिल सकता है apps के नाम से भी मिल सकता है ठीक है app setting के नाम से भी मिल सकता है ये काफी ज्यादा इसमें है basically आपने वो option ढूड़ना है जिसमें आपको option मिलता है कोई भी एप को uninstall करने का ठीक है तो आप application manager पर मैं ने क्लिक किया उसके बाद दोस्तों यहां पर मैं आल पर क्लिक करता हूँ यह देखे मैं आल पर क्लिक किया तो यहां पर मैं जितनी भी मेरे मुबाल में इंस्टॉल्ड है ठीक है चाहे वो सिस्टम एप्स हों या लोकल एप्स हों जितनी मेरे मुबाइल में इंस्टाॉलड़ हैं वह सारी ओजेंगी हिएग ठीक है तो अब ही मैं यहां पर जा रहा हूं यह सामने मेरे करॉम आ गया है तो क्रॉम पर क्लिक रापे क्लिक करते हैं और यहां पर सबसे पहले आपने फौर्स टॉप प्लिक करना ओके यह four stop हो गया ठीक है और उसके बाद दोस्तों आपने clear catch memory पे क्लिक करना है इसकी जो clear catch है उसको clear कर देना आपने ठीक है और उसके बाद आपने clear data पे next option जो है वो clear data पे आपने click करके okay कर देना है ठीक है यह अब की बार के लिए तो आपका यह उसके clear हो गया यह जो stuck हो गया था आपके browser में यह दुबारा आपके पास यह मसला नहीं आएगा जब तक आप उस website पे दुबारा नहीं जाएंगे ठीक है और एक दो options उसमें अगर आप apply करेंगे यह उसको छेड़ खानी करेंगे एक दो options की फिर हो सकता आपके पास यह option आए ठीक है मैं आपको यह बता रहा हूँ कि यह फिल हाल के लिए यह खतम हुए यह नहीं है कि अगर next time नहीं आएगा आप उस website पे जाना इससे गुरेज करें ठीक है जिस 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 को यह option नहीं मिलता setting में ठीक है जहां पर आपका Chrome हो वहां पर आपने टैप करके रखना है अब यह Chrome है मेरे पास यहां पर मैं टैप करके रखता हूँ ठीक है और आप उपर देख सकते है create folder cancel और एप info ठीक है एप info पे जाके तो यहां पर क्लिक कर देंगे हम ठीक है इस तरह से करेंगे तो यह डिरेक्टिव वह चीज़ आपके सामने आजएगी जो मैंने setting में जाके खोली है ठीक है तो यहां पर भी simple वैसे करने आपने four stop पे क्लिक करने और उसके बाद आपने clear catch पे करने और उसके बाद clear data पे करना है अच्छा एक यह चीज़ हो गई अब अगर आप मुकमल तोर पे इन नोटिफिकेशन से छुटकारा पाना चाहते हैं तो अपने chrome को update कर लें ठीक है उसमें add block का option आ जाएगा ठीक है और अगर आप अपना browser chain करना चाहते हैं तो आप मैं आपको recommend करूंगा यूसी browser ठीक है यूसी browser में काफी अच्छे फीचर हैं यूसी browser अपने mobile में install करें play store से ठीक है मैंने already install किया हुआ है तो इसकी मैं आपको setting बता देता हूँ किया आपने कैसे setting करनी है यह देखें मैंने तीन जो लाइने हैं मैंने यहाँ पर क्लिक किया यह देखें मैंने तीन लाइने पर क्लिक किया उसके बाद यह देखें यह ओपर adds 22 adds block लिखा हुआ है ठीक है मेरा add blocker on है यहाँ पर तो मैं simple यहाँ पर click करता हूँ उपर और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह हमें कितना जबरदास थी यहाँ पर हमें option मिल रहा है powerful tool मिल रहा है यह देखें add block simple ठीक है उसके बाद powerful add blocker यह देखें आपको option भी मिल गया यहाँ पर कि यह जो block sticky adds मतलब कि जो tick जाते हैं adds मिसाल के तोर पर जैसे chrome में stuck हो गया था कोई भी यह उस तरह का इसमें मसला नहीं आएगा आपको ठीक है तो आप यहाँ पर इसको on करें ठीक है तो इसके बाद इसके आपके पास दुबारा मसला नहीं आएगा जैसे कि आप उपर भी देख सकते हैं कि यह guard का जो आइकन है उसमें 22 adds block भी हो चुके है already ठीक है तो यह काफी अच्छा browser आप इस पे एक तो speed भी काफी अच्छी आती है net की आप डाउनलोडिंग करें कुछ करें online browsing करें तो यह काफी अच्छा browser है मैं आपको यह recommend करूंगा आप इसको जितनी जल्दी हो सकता है install कर लें ठीक है और यह नीचे देखें आपको पूरी history भी देगा detail भी देगा कि यह कैसे pages filtered देखें पांच pages इसने filter की है और 44 pages जो है इसने visit की है ठीक है और इसने देखें image इतने block की है और hidden ads 12 इसने block की है ठीक है तो यह चीज़ है आप इसमें अगर करें इसकी chrome की जगह पे आप अगर इसको यूसी browser को यूस का तो इन्शाला आपके पास यह वाला जो स्टक हो जाता है यह इन्शाला दुबारा मसला नहीं आएगा मैं यह नहीं कहाँ आपके पास दुबारा यह नहीं आएंगे आपके पास यह उस सुरत में आएंगे notification आप दुबारा online browsing करेंगे तो हो सकता है आपके सामने आए नहीं तो जिस तरह notification स्टक हो जाता है कि बार बार आप किसी website पर जाएं या ना जाएं तो यह notification आता रहता है यह वैसा कुछ भी नहीं होगा तो दोस्तो आपने देखा कि कैसे Chrome को हम कैसे इस में से notification को खतम करते हैं ठीक है clear कैसे करते हैं तो दोस्तो आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हैं ठीक है आप यहां पर मेरा username आ रहा होगा Instagram का आप मुझे जाके वहां पर follow कर सकते हैं वहां पर मैं आपको आपका किसी भी किसम का अगर सवाल होगा तो मैं उसको easy तरीके से आपको बताऊंगा हल उसका और आप से इंशाला बात भी करूंगा जो भी आपका मस्तला होगा मैं solve करूंगा तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक करें करें शेयर करें दोस्तों को और हमें कमेंट करके बताएं कि यह वीडियो आपको कैसे लगी मिलते हैं किसी नेक्स टॉपिक साथ तब तक के लिए अलाहाफिज